सारे समण चंदा देना बंद कर दें 29 लाख संग्ठनों को 29 लाख धंब के लड़कों के सरकारी करमचारियों के दल बल पार्टी पैंथर के राजनीती के सामाजिक भंते भिक्कू के कि जितने भी टुकडे हमारे हैं अगर इनका पोशन बंद हो जाए और इनका चंदा बंद हो जाए और एक शर्त लग जाए कि चंदा देंगे जब एकटे होके आओगे तब और ये जो मुहीम चल रही है अगर ये मुहीम एक महिने के अंदर जोर पकड़ ले तो तीस दिन के अंदर अगर मुहीम चलती है तो 31 में दिन हमारे सारे दुख दर्द दूर हो जाएंगे ये ठीक ऐसे है कि जो जो हमने मर्ज की दवा की तो मर्ज बढ़ता गया और इतना मर्ज बढ़ गया कि हमारी मिर्तिव सहिया की स्तिती आ गई हमारा मरने का समय आ गया मर्ज बढ़ता गया जो जो दवा करते गए और दवा है पोशन और उनको जो हम चंदा देते हैं यह इसी को देखते हुए जो गोल्डन नियम नंबर दो है यह पूरे भारत में और भारत के बाहर जितने 29 लाग संग्ठन है यह सब के अंदर खलबली मचाता है जब सारे समण संगी और समण संगियों के सपूर्टर सब यह कहते हैं कि चंदे के लिए समण संग ने मना किया है चंदा देंगे जब इखटे होके आओगे तब तो सारे लोग इखटा नहीं होना चाहते क्योंकि चंदा बंद करने की सर्थ या चंदा बंद नहीं कर रहे हैं पर इखटा होने की जो सर्थ है वो उनको परिशान करती है जानते हैं कि हम इखटा होना चाहते नहीं, किसनी चंदा मिलेगा नहीं। बहुत पुराने समय में अगर आप जाओगे, जब से हमारा समझ संग आरंभ हुआ, लोग इखटे होने सुरू हुए, सन्नि पात बहुल करते थे, इखटे होते थे, तो सन्नी पात बहुल के समय तब तक पैसा या रुपिया जो आज के समय का है या बैंक एकाउंट या चेक या डीटल करंसी ये सब चीज़ें नहीं हुआ करती थी कागज भी नहीं बना था और धातू के सिक्के रजत के या सोने के बहुत बाद में बने उससे पहले धातू भी नहीं थी पर सन्नी पात बहुल था समण संग था और लोग मिलते थे सन्निकट बैटते थे सन्निकट बैटके सन्निकट पात करते थे और उनका समझ समझ यानि मेला जिसको आज समाज बोलते हैं उनका समझ लगाता लगता रहता था जिसको मेला बोलते हैं पर जब पैसा नहीं था जब रजत नहीं था सोना नहीं था चांदी नहीं था, cash नहीं था, check नहीं था, detail currency नहीं थी, transfer नहीं थी, ATM नहीं, ATM नहीं, तब भी लोग सन्निपाद बहुल करते थे, तो कैसे करते थे, क्योंकि मेले में आना, या ठेले में आना, समझ जाना, या बैटना, पूरे दिन के लिए लोग आते थे, दूर दूर से चल नहीं होता था, कि उनको कहीं घोजन या पानी का जुगार या मिलेगा, जिसको वो ले सकते हैं, क्योंकि पैसा नहीं और दुकान भी नहीं, तो सब अपना-पना खाना, अपने-पने साथ ले के आते थे, और ये विशेश्ता थी, कि खाना कभी कम नहीं पड़ता था, क्यो थोड़ा-थोड़ा सब लेके आते थे, जिससे भात भर जाता था, भात भरना उसी को बोलते हैं, भात माने चावल, और किसी के यहां अगर कोई सम्मिलन है, कोई संगती है, कोई कारज है, कोई सन्निपावत है, कहीं खटे हो रहें लोग, मरें में, जीने में, साधी में, ब्य जाता था तो उस घर में जिसमें कारज होता था उसमें चावलों की या खाने की पदात की कोई कमी नहीं पड़ती थी क्योंकि सभी अपने अपने हिस्से का लेके आते थे ये बात बहुत पुरानी बात है पर यह बड़ी कारगार, जब सन्नि पात बहुल से और उस सिस्टम्स से आगे हम एडवांस में बढ़े और बुद्ध ने भिक्कूआउं का भी संग बनाया, भिक्क लोगों का जब संग बना और भिक्कूनियों का संग बना तो बुद्ध ने नियम बनाए, उस समय के हिसाब से लेने के लिए यानि कि चांदी लेने के लिए धातु लेने के लिए पैसा लेने के लिए आज के समय का पैसा बुलकुल साफ मना कर दिया कोई ऐसी वस्तू भी नहीं ले सकते कोई जमीन जाजाद या कोई लगजरी की आइटम भी नहीं ले सकते जो लेने के लिए उन्होंने allow किया और नियम बनाए वो बहुत इस्तमाल की कम से कम चीजे थी एक भिक्कू दो चीवर ले सकता है वो भी चीवर का जो भी देगा या खाना जो भी देगा या खाने का पात जिसको पिंड पात्र या बाद में उसको भिक्का पात या भोजन पात्र बोलते थे वो देगा या भिक्कू के इस्तमाली कोई चीज देगा तो भिक्कू नहीं ले सकता भिक्कू उसे लेकर संग में जमा करेगा और संग में नियम था कि जिसकी आवशकता होगी उसको मिलेगा एक विक्ति को दो चीवर मिलेंगे पहले दो चीवर वो इस्तमाल करे अ बनाएगा उसका तॉलिया बनाएगा उसका पोच्छा बनाएगा उसका ओड़ने बिचाने की चाद़ा बनाएगा उसका पर्दा बनाएगा और उसको अगर बिलकुल खतम हो जाता है पाइदानबी तो फिर उसकी दिये की बाती बनाके उसको जलाके खतम करेगा यानि पूरा नमबर आता था उसको ये घटा बड़ी important है कि जो बुद्ध की यानि सिद्धत गौतम की जो माता थी खीर दाई माता यानि जिन्होंने दूद पलाये था जनम देने वाली माता तो मर गई थी तो वो जब भिकुणी बनी तो अपने हाथ से वो एक चीवर को बहुत बढ़िया तरीके से बुनकर कालकर बहुत अच्छी क्वालिटि का चीवर लेकर आई उन्होंने बुद्ध से आगरह किया ये चीवर मैं आपको लिए लेकर आई हूं उन्होंने कहा संग में जमा कर दो इसका मतलब जो भिक्कू थे वो बहार के जो सामान था उसके उपर पलते थे क्योंकि उनका नियम बनाया गया था कि वो ब्यापार नहीं कर सकते वो खेती नहीं कर सकते वो कहीं से कोई फल बगएरा या कुछ भी चीज नहीं खटा कर सकते उनका सिर्फ एक काम था कि लोगों को पढ़ाना और पढ़ाने के बदले में जो लोग खाना देंगे वो खाना लेना और 20% कम खाना और जो खाना आता था वो भी भिक्कू संग के नाम से आता था और भिक्कू संग में जाता था और संग में वो खाना मैस होता था मिक्स होता था फिर बढ़ता था सबको ऐसा नहीं कि कोई भिक्कू खाना ले और खुदी खाने बैठ जाए और जो खाना बसता था वो बापिस जानवरों में या कहिनागी बाट दिया जाता था तो वहाँ चीज़ें आती थी पर रज़त और पैसा नहीं आता था बाद में जब और हम आगे बढ़े और सिस्टम आगे बढ़ने लगा तो जो साधरन लोग हैं उन्हों लोगों को सामाजिक कुछ चीजों की कंबाइंट चीजों की सामुईक चीजों की गड़ परिस्द चीजों की इस्तमाल करने की चीजों की जरुत पड़ी और वो जो सारे के सारे कम दान क्या करते थे दान माने होता है देना और कम माने होता है कार्रे यानि उसमें कार्रे देते थे जिसको बाद में सरम दान के नाम से बोला जाता है सरम माने काम नहीं होता कम दान होता था वहां जितने भी लोग हुआ करते थे वह अपना सारा का सारा काम उसमे पड़ता था उसके बाद जो वहां कुवा बनता था तो कुवे के अंदर जो लागात लगती थी जो महनत लगती थी उसको सारा महला सारा समुदाय सारी कमुटी देता था रोवो पूरे समुदाय का कुवा होता था उस पे किसी एक का अधिकार नहीं होता था हर कोई उसको इस आने वाला भी इस्तमाल कर सकता है वैसे ही चौपाल का भी इस्तमाल कर सकता है उसके बाद जो समसान है वो समसान बनी समसान के अंदर कोई भी जो मुड़दा है वो जलता था वो समदान समसान जो होती थी वो सामुइक होती थी और उसमें सभी लोगों को जलाया जा सकता था उसकी देखवाल और मेंटनेस भी सभी की महनत से और अगर उसमें कुछ चाहिए तो सभी के हिसाब से होती थी। ये सामुईक चीज़ें हुआ करती थी जिसका इस्तमाल सभी लोग क्या करते थे। बाद में इस्तिती आगे बड़ी और जो सामुईक चीज़ें इस्तमाल करने वाली थी जैसे बरात घर हो गए, जैसे पंचाफ घर पक्के हो गए, या कुए की जगे टंकी हो गई, या सोचाले हो गए, जो सोचाले कम्मिटी के बनते हैं, या कम्मिटी की सड़क और नाली हो यह जो महलों की और कम्यूटी की और पूरे समुदाय की जो चीजें थी सामुएक इसको लोग आपस में मिलके बनाने लगे और बरावर बरावर का हिस्सा बांट लेते थे जो भी बरावर बरावर खर्चाता था हर घर से उगाय जाता था उसके बाद में फिर कुछ धर्म की स बने वाली जगे और वो सारी बुद्ध के बिहार हुआ करते थे वो बनने लगे अस्ताल बनने लगे तो वो सामुएक रूप से बनते थे कुछ राजा बनवा दे या वहां का व्यश्था बनवा दे बाकी गाओं के यह सारी चीज़ें अपने अपने सब लोग सामुएक र अब्राजितोबाद में बनी है कोई दूसरे गाउं का या तीसरे गाउं का या कोई सेहरका या कहाला या गोरा या कोई वह बहुता पहले जब हम ACE सरी चीज बनाते थे Bana बले बनाते थे और साव चीज मनुस्त사 लिए तो उन्हें बाहर से मदद मिली कुछ और मदद भी कैसी के बदले में काम करेंगे यानि जो राजा से पैसा मिला लॉन के रूप में वो इस सर्थ में मिला वो एक बाउन था जो लॉन था एजूकेसन लॉन के जब वो आएंगे तो उनके यहां काम करेंगे वो काम नहीं करने दिया, राजा ने उनकी request पर उनको कर-मुक्ता कर दिया, क्योंकि जो पैसा था उसके बदले में, एजुकिस्न के बदले में काम करना था, और काम करवाने में राजा सक्छम नहीं था, यानि राजा के खुद के करमचारी राजा के कंट्रोल में नहीं थे, और वो राजा की बात भी नहीं मानते थे, इसलिए डॉक्टर अंबेटकर को मुक्त करना पड़ा, और डॉक्टर अंबेटकर मुक्त होके चलेगे, पर इस लड़ाई से लड़ने के लिए संसादर नहीं थे, संसादर ने खटे करने में भी टाइम लगा, तो वहां से चीजें चलनी सुरू हुई, जो आज के संसादर में चलती हैं, जिसको हम चंदा बोलते हैं, यह पाली का सब्द है, यह दरसल इस सब्द का नाम है चंद, चंद जैसे हम यह कहते हैं, वो व्यक्ती बड़ा स्वचंद है, वो महिला बड़ी स्वचंद है, जब हम क किसी व्यक्ति को या किसी महिला को स्वेचंद बोलते हैं तो कहते हैं कि वो बिलकुल आजाद है, मौजमस्त वाली है, मौजमस्त वाला है, इसका मतलब है चंद माने होता था इक्छा, बाद में चंद से चंद बना चंद से इक्छा बनी, यानि इक्छा को ही पाली में चंद क कहते हैं और स्वयचंद का मतलब है खुद की इक्षा और परचंद का मतलब है दूसरे की इक्षा परा इक्षा पराचंद तो चंद इक्षा हो गई और बुद्ध के समय जब भिक्कों की कोई समस्य आती थी तो वहां पर बोटिंग हुआ करती थी इस बोटिंग को सलाका करके लखरी के छोटे-छोटे टुकडों में उनको रंग कर दिया जाता था, भिक्कू देते थे, जज बनाया जाते थे, उसके नियम थे, इसको प्राधिकन बोला करते थे, और वहाँ पर मुकदमा लगता था, उसकी सुनवाई होती थी, और लोग सारे भिक्कू जितने भी हैं, को अपना चंद दिया करते थे, चंद का मतलब आज के समय मत या वोट समझ सकते हैं, तो वो चुनते थे कि क्या हमें निर्णे करना क्या नहीं, उस चंद से चंद बना, और चंद से चंदा बना, क्योंकि चंद और चंदा का मतलब तो मून होता है, मून, यानि कि जो चंदर करके इक्षा करके चंदा करके बोने लगे पर चंदा का मतलब या चंद का मतलब पाइसा देना या किसी चीज को देना नहीं है ये खाली इक्षा है पर दान का मतलब जो पाली में होता है दान का मतलब होता है दिया हुआ तो दान बहुत प्रकार का है पाली के अंदर जैसे ध धम दान धम देना या बाद में कम दान आया जिसको स्रम दान बोलते हैं काम देना या जो दान में आता है जैसे हम कहते हैं गौ दान क्योंकि बाद में हमारी गाय लेने लगी हाला कि गौ का मतलब गौतम होता है गौ दान बन गया या बना भोजन दान जैसे भोजन किसी को दे हैं या पिंड दान वी पिंडी यानि के लडू होता है खाने का चावल जो बन्ता था गोला उसको पिंड बोलते हैं तो बोजन दान तो यह सारे दान यानि कि किसी को दैना यहां के साब से बनते दें Then तो दान का मतलब चंदा नहीं है और चंदा का मतलब किसी को पैसा देनाँ नहीं है पर यहां गरवल दुनिया का कोई भी व्यक्ति इस बात को जानता है और मानता है और मानना पढ़ेगा कि अगर आप सामाजी काम करेंगे तो सामाजिक काम करने के लिए पैसे की आउसकता पड़ेगी पड़ेगी ये जो पोर्टल चल रहा है ये जूम चल रहा है जो मैं बोल रहा हूं इसके भी लगबग साथ जार रुपे हर मेने जाते हैं तो ये सामाजिक काम है ये संग का काम है तो पैसा लगता है और जहां जहां भी सामाजी की असंग के काम होते हैं, वो पैसा उनमें लगते लगता है, इसमें कोई शक नहीं है, पर गर्वल कहा हो रही है, उसको समझें, गर्वल ये हो रही है, कि लोगों ने सामाजी काम करने के लिए लोगों से सहोग मांगा, और सहोग तो वो पहले भी करते थे कोई गाउं में चौपाल बनती थी पंचाइट बनती थी कुवा बनता था रहट बनती थी पराद घर बनता था समसार बनता था तो पहले भी ये लोगों के ही दी हुई चीजों से बनता था, कोई यीट देता था, कोई गारा देता था, कोई कम मदान देता था, बाद में पैसा आगया तो पैसा देने लगे, तो हमारे समाज में जब विपत्तिय आई तो समाज एक काम करने के लिए लोगों ने पैसे की डिमांड की कि पैसा चाहिए काम करने वाले आदमी तो हैं पर संसादन नहीं है तो पैसा एक खटा होता था बावा साब ने भी पचास पैसे के अख़वार बेचे हैं और जब जाके काम चलाया है तब जाके प्रेस चली है वो भी पैसे मांगते थे और लोग उनको पैसा देते थे बिना पैसे काम नहीं चलता था और बिना पैसे के बावा साब के बहुत सारे काम मटक गए और रुग गए इसमें कोई शक नहीं है और बुद्ध को भी चीवर चाहिए होते थे, पात्र चाहिए होते वो कमाते तो थे नहीं, क्योंकि उन्होंने साफ मना कर दिया कि भिक्कू कमाएगा नहीं, तो जो आता था वो भी समाज से आता था, समाज से पर वो पूरा इस्तमाल करते थे और कम से कम लेते थे, खाना भी एक ही टाइम खाते थे और बारे वे से पहले खाते थे और बीस परसेंट कम खाते थे तो इसमें कोई शक नहीं कि समाज का काम हमें सा समाज के पैसे से चलेगा राना चाहिए पर लोगों ने इस बात को धंदा बना लिया और खासतोर से जब बना लिया जब बावासाव उम्बेटर नहीं ये कहा कि आपको अपनी आमदनी का 20 वा हिस्सा यानि 5% जो resources हैं और जो आपके पास में time है बेसिकली उन्होंने पैसे के लिए नहीं कहा उन्होंने कहा इंगलिस में कि आपका time और आपका resources वो pay back to society करना है talk tie time के लिए कहा resources का मत्यब संसाधन और पैसे भी आशकते हैं संसाधन में अपका सब्सक्राइब बहुत सारशी जा सकते हैं जो आपके पास resources हैं आपके खेत भी आ सकता है आपकी जमीन आ सकती है आपका घर आ सकता है आपके पास जो विद्धा है वो आ सकती है जो टेनिंग है वो आ सकती है जो उसमें कम दाने वो भी आ सकता है पर देने के लिए कहा सोसाइटी को और सोसाइटी के मतवए सिर्फ एक सोसाइटी जो हमारी अपनी सोसाइटी है खास तोर से उन्हें स्रिडूल कास सोसाइटी के लिए कहा पर स्रिडूल कास सोसाइटी के लिए तो किसी ने काम किया नहीं काम किया अपने लिए या काम किया अपने कास्ट के लिए पर सोसाइटी लोगों ने सपोर्ट किया, लोग खड़े रहे, लोग आए, पर गलती ये हुई कि लोगों ने हिसाब नहीं लिया, लोगों ने यकिन किया कि ये समाज के लिए आए हैं, तो ये इमानदा लोग हैं, और ये इमानदा लोग हैं तो इनसे हिसाब क्या मांगना हिसाब उन्होंने मनुबाद की तरह इस्तमाल किया सुरा सराब सुंदरी गाड़ी पैट्रॉल आज के समय मोबाइल कपड़े लगते महंगे होटल जहाजों में आना जाना दिखावा बड़े-बड़े सभाएं बड़े-बड़े लाउट स्पिकर बड़े-बड़े टेंट बड़े- और सबकी एक मंजिल हुई कि बस MLA MP या राजसवा का या MLC बन जाए कहीं या कम से कम किसी बोर्ड के मेंबर या प्रधान बन जाए यह उनका लक्षे होता चला गया उससे क्या हुआ कि संग्ठन में काम करने वाला वेक्ति जब वेबचारी हो गया और उसने हिसाब नहीं दिया तो संग्ठन तूट गया पर तूटने के बाद जो संग्ठन तूटा उसने उस दूसे संग्ठन की बुराई नहीं की बलकर एक समझाता हो गया दोनों में तू भी कमा और हम भी कमा हैं तू भी मत बता क्या हुआ हम भी ना बता हैं क्या हुआ फिर दोनों चंदा लेन रहा है तो वो भी चंदा मांग रहा है सो यूटूबर हैं तो वो भी चंदा मांग रहे हैं हर एक व्यक्ति अपना आई एफसी कोड और अपना अकाउंट नंबर भेज रहा है कोई बंदा फिलिम बना रहा है तो वो फिलिम के टिकेट एडवांस में दे रहा है कि मेरी फिलिम में चपेगी मेरी पांच लाग में चपेगी और वो डॉनेशन ले रहा है जिन्हों ने किताब का बेचने का बैपार किया वो डॉनेशन भी ले रहे हैं किताब के नाम पर किताब को के अंदर इस चंदे की विए से चार-चार बनने लगे, वो आपस में लड़ते थे पर लोगों को नहीं बताते थे, उनकी जो एटोशिटी जाती थी, वो कोट के थो एकटा करने के लिए पैसा लेते थे, कोट में जाता है चार लाग और लेते हैं, चालिस लाग पूरे देश से खटा होता है, रेली निकालते हैं, रेली में लगता एक लाख और इखटा करते हैं, एक करोड ये पैसा देना हमारे लिए जहर होता चला गया, यहां तक कि इसमें जो धम के लोग थे, वो भी चीवर पैन पैन के आगे, और उन्होंने भी अलग-लग मठ खोल लिए, और वो भी इवेंट करते हैं, क्योंकि बिना इवेंट के कोई पैसा देगा नहीं, यहां तक कि बुद्ध के धम को भी नहीं छोड़ा, बुद्ध परणा पे भी अलग-लग लोगों ने अलग-लग संग्ठन बनाके, अलग-लग उगाई करनी शूरू करी, और बावा साब के बाली गलोच के सिवाय कुछ मिला नहीं, लेटर इस घष्टना बताता हूँ आपको, दिल्ली के अंदर पारलिया मेंट पर 14 अपरेल को बावा साब का जनन दिन मनाते हैं, हजारों लोग आते हैं, अपने परिवार के साथ आते हैं, वहां सभी लोग अपना एक सलाना इवे काने के नाम से अपने अपने डिपार्टमेंटर सो पैसे लेता है, उनका डिपार्टमेंट उनको पैसा देता है, बावसापकी जयनती मनाने के लिए, वो सरकारी पैसा आता है, और जो बाकी संख्ठन के लोग हैं, वो पैसा खटा करते हैं, कि हमको वहां पर केला बातना है अम्रूद माटना है, पूरी माटनी है, सब्जी माटनी है, फलाना करना, ढरना करना है, तो वो पैसा खटा करते हैं, तो वहाँ मारा मारी हो गई जगे के लिए हैं, कि प्राइम जगे कौन लेगा, हम भी पहले जाते थे तो रात को दो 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 दिन पहले वहाँ पर जगे हम रेगुलेट करते हैं और समिती बनी च्छाथ 5-6 साल पहले समिती बनी उसमें हमने अपने दो इस्टाल लिखवा दिये उन्होंने समिती का पेमेंट लिया हजार जार रुपे हमने वह दे दिये और भी लोगों ने हजार जार रुपे दिये पर ना तो हमने यह पूचा कि ह फजार रुपे क्यों लिए यह हं तो जगए की बात है यहां क्या खड़च होना है वैं जगए का मार्किंग था वो ही हटा दिया वहां से मैं गया हुआ था बाहर तो यहां हमारे जो समर्ज संगे- लोगे यहां वह कहरें जी वह टेंट की जगे तो दी नहीं किसी से क्याका वाखे कहीं पर टेंट लगा इस साल मैंने फिर का आब हिसाब कहा है तो इस साल खूब जगड़ा हो रहा है और वो जगड़े के बतले में हम से जगड़ा कर रहे हैं पर हिसाब नहीं देते तो आप किसे हिसाब मांगोगे भी तो जगड़ा ही करेगा हिसाब नहीं देगा क्योंकि हिसाब देगा तो पैसा देना पड़ेगा इसलिए हिसाब नहीं देते लोग यहां ऐसे लोग हैं जिन इसनिये करप्ठ हो गया इसनिये बिगड़ गया क्योंकि इसमें पैसा गुस गया और पैसा बिना हिसाब कर अनापसना पैसा इतना पैसा है कि कोई आदमी अर खाली दिल्ली के अंदर भगवान बुद्ध के नाम का एक इवन्ट लगाने के लिए चला जाए तो वह भी दस वी दूरी में देते रहते हैं विचारे पूछते नहीं तो उससे क्या हुआ कि यह जो संधन जितनें भी है कि तब तो ये ऐसा कौन सा काम है कुछ लोगोंने तो यह भी ब्लेम लगा कि यह दूसमन के लोग हैं दुस्मन के आदमी हैं ये सब कुछ खतम करना चाहते हैं सब कुछ करना चाहते हैं पर किसी ने भी इसको ये सहयुग नहीं किया कि हमको इखटा होना चाहिए वो इखटा होने वाले बात जो हमारी मेन थी उसको किसी ने भी ओबे नहीं किया किसी ने भी कोई भी उसको माना न तो चंदे की जो समस्या थी, वो समस्या हमारे लिए जहर बन गई, और वो हमारे मिसर मुवमेंट के लिए पूरी तरह से एक खतम करने वाली तहस्नेस करने वाली बन गई, जो हमारे मिसर मुवमेंट को खतम कर रही है, कोई कहता नहीं कि मैं चंदा खाता हूं, पर कोई बनाऊंगा, मैं फलाना बिहार बनाऊंगा, मैं फलाना भवन बनाऊंगा, उसकी मेंटनेस में भी खाते हैं, उसकी कंस्ट्रक्शन में भी खाते हैं, और उसके लिए लड़ते हैं, और मरते हैं, और चुनाब जीतने के लिए पूरी हत्कंडे अपनाते हैं, ताकि उसमें रह property यां बनाई, वो सारी property यां चली गए, वो सारी property आज हमारे पास नहीं है, वो सब personal हो गई, private हो गई, वो सामाजिक नहीं है और बावा साथ से पहले आप जाके देखोगे, जो समराथ असोग ने सामाजिक प्रॉपपरटियां सारी बनाई थी, वो भी हम रखवाले नहीं कर पाए उनकी और नाएं उनको देख पाए और जो हमारे मंदर थे,िह मंदर भी चले गए, वो हम उनको स्पिक आर नहीं नहीं कर पाए वो चीजों को हम सेफ नहीं कर पाए तो जितनी भी प्रॉपर्टियां हैं और जितनी भी चीजें हैं ये जगडे का अड़ा है और इनसे मिसन मुव्मेंट खराब होता है खतम होता है इनकी आवशकता है ऐसा नहीं है कि इनकी आवशकता नहीं है बैठने के लिए उठने के लिए आपको बिहार भी चाहिए जगे था और जो पहले स्रमण लोग सारे करते थे कि चीज़ें जो बनाएंगे वो सारी की सारी चीज़ें व्यक्ति की नहीं होंगी, किसी भी हालत में व्यक्ति की नहीं होंगी, वो सारी की सारी चीज़ें जितनी भी होंगी, वो संग की होंगी, और संग की होंगी तो उनका मालिक आज इवन संग ही रहेगा उनका कोई व्यक्ति नहीं बन सकता और इसका कोई रिष्टेशन नहीं हो सकता इसलिए वो सारी चीज़ें संग की होईगी पर संग की चीज़ें सामुइक होती हैं वो सेंट्रलाइज होती हैं उस सेंट्रलाइज सिस्टम को कोई अडॉट नहीं करन बनाओ, सारे बुद्विहारों को जोड़ो, सारे अम्बेट का भवन को जोड़ो, सारे कवीर भवन को जोड़ो, सारे रविदाग भवन को जोड़ो, जितने वालमीक भवन उनको जोड़ो, जितने गुरू चांठागरु के हैं उनको जोड़ो, जितने नामदेव के हैं उनक के उसका की सिस्टम होना चाहिए कि का किसको बनना है, कैसे बनना और этज बादनका पैसा पूरे भारत का और भारत के बाहर का एक जिगे जाना चाहिए। उसका यूदिक होना चाहिए। वह सब पुब्लिक के नियंत्रण में रहना चाहिए। व्यक्ति बदलते रहने चीए जो उस पर काम करने वाले हैं और एक व्यक्ति नहोंगे, बहुत सारी व्यक्ति होने चाहिए उसके उपर अलग लग तरीशे जैसे बाकी लोग करते हैं, बाकी जितने भी लोग हैं उन्होंने संग से सी का, संग का सेंट्रलाइज सिस्टम सबसे पहले आनंद ने गड़ा और बनाया और बुद्ध ने बताया कैसे चलता है, वो आनंद उसके मेनेजर थे, और सारे भिकू जितना भी दाना आता था, वो सब उसमें जमा होता था, और फिर उसी हिसाब से मिलता था, जिसको आवशकता होती थी, उसमें कोई जढ़ा नहीं था सब को देने वालों को भी पता था कि कहां जमा करना है और लेने वालों को पता था कहां से लेना है पर यहां क्या हो रहा है कि यहां डॉक्टर अम्बेट करके जनम दिन पे एक हजार आदमी पच्चे चपवाते हैं की सेर के अंदर और अलगलग असामी ढूंडते हैं और पूरे देश ड एक सब नघे ब्सक्राइब करते हैं हम जो करना रही पता है कि हम भोस हम पता है अमेर करके जनबीं पे भी एक हटे नहीं हैं, अलग-अलग पच्चियां काड़ते हैं, अलग-अलग लेक्षर देते हैं, अलग-अलग हम प्रधान हैं और एक दूसरे के दुश्मन भी हैं, ये बात उनको पता है, पर सेंट्रलाइस सिस्टम अगर होता है, तो उसका फाइदा बड़ा गजब का है, हमारे सेंट्रलाइस सिस्टम से, हमारे केंदिकर सिस्टम से सिखों ने सीखा, सिखों ने उनके यहां जो गुर्धवारे बनते हैं, वो चैरिटी वाले गुर्धवारे बनते हैं, और वो सारी सुविधाय सब के लिए हैं, खाली सिखो के लिए निया सब के लिए हैं, पर उस गुर्दवारे को चलाने की सेंट्रलाइज कमेटी है, और हर एक बंदे को पता है किस एकाउंट में अपना दान देना है, किस एकाउंट में पैसा भेजना है, तो गुर्दवारे क जितने भी पैसे हैं वो गुर्दवारे के अंदर दान में चले जाते हैं उनके एकाउंट में चले जाते हैं और वहां से उनको जहां गुर्दवारा बनना होता है वहां उनके गुर्दवारे की टीम गुर्दवारे बनाती रहती है यानि गुर्दवारा प्रवंदग कमेटी के पास में गुडवारा बनाने की पर्मानेंट लेबर है पर्मानेंट राजमिस्तटरी है वो 3 65 दिन गुडवारणाuse करेंगे और वह बहुत तोड़े से शिक्ष हैं और कुछ दिनों बाद उसके पीछे फिर 500 घजका पलॉट ख़िद देते हैं, उनके पास इतना प्रक्राइब क्योंकि उनका स्टेंटलाइज सिस्टम है, उनका लीकेज नहीं है, उनका पैसा लग लग नहीं है, पर हमारा हर एक आदमी अलग लग गुर्दवारी की पड़ची बनागे घुमता है, अलग लग कबीर भवन की पड़ची संग्धन अलग हैं, सारे मत अलग हैं, ये सारे समड अलग हैं, निके टुक्ड़े हैं अजारों, लाकों टुक्ड़े हैं, जितनी पड़चीयां आती हैं, उतना ही हमें पता चल जाता है कि इतने टूटे हुए हैं, पर संग की पड़ची नहीं देखियोगी आपने, और सं लुपिया हम अब तक खर्च कर चुके हैं अगर अर्बो खर्वो अर्व रूपिया एक साते संट्टराइ्व सिस्टम हमारा होता तो कितने सारे मामिद का भ्हवन होते div 마र अभी भी थोड़े हैं पर are इन अर्डलाज में सेंट्राइस सिस्टम सबका आने का जाने का होता तमिल नाडू वाला जो बंदा है अगर वो पंजाब जाता तो पंजाब के अमरसर के जो अमिट का भवने है या कवीर भवने या वालमी की भवने उससे अटेच होता रहा चुड़ जाता और वहां जाके फोकट में रुपे खटे हो जाते हैं चंदे के नाम से, उससे मतलब है उसका इंतियार करते है उसको वह देखते हैं, जैसे रहीं है, तो उनके पेड़ में जन्वरी में पras चप जाती है और फिर उसके बाद सबस प्रबरें ही सोच इतनी नहीं है कि पूरे भारत में अर्बो खरवर रुपिया जो चंदे का आता है अगर वो एक साथ आएगा तो कितनी बड़ी-बड़ी चीज़े बन जाएंगी यह पैसा एक खटा नहीं होता इसलिए बावा साव अमेट करगी जो जगे कनाट पेस के पास है जो पार्लियमेट के दिली के अंदर जो बावा साब का चैत्ते भी नहीं बन पाया है उस पर आज तक बावा साब का कोई बुद्वियार नहीं बन पाया है वो सब बेकार सी बिड़ी है और उसमें आप जाके लेटिन बातों नहीं कर सकते इतनी गंदे रहते हैं वहाँ पर कमरे में बदबु आ देते हैं क्योंकि हम उसको पैसा देते हैं क्योंकि हम उसका पोशन करते हैं इसलिए हमारी जो करांती खतम हो रही है और हमारा जो बदलाव खतम हो रहा है और हमें जो अच्छी चीज़े नहीं मिल रही है और हम जो मारे मारे घूम रहे हैं पूरी महत करने के बावजूद उसके दोसी हम हैं, चंदा लेने वाले दोसी नहीं है, चंदा लेने वाला क्यों मने करेगा, उसके तो मज़ा आता है, उसे तो पैसा मिलता है, उसका तो घर चलता है, वो कम मने, वो तो पूरी जोर कोशिश लगाएगा, और वो पूरी कोशिश करेगा, कि चंदा हमें मिलता रहे यह चंदा ना लेने का जो वाक्य है यह वाक्य सबसे important है सारे 10-10 के नियम में चूंकि पहले भी के भी चंदा नहीं था और पहले भी कभी पैसा इस तरह से नहीं लेते थे पहले सामिक रूप से काम करते थे वही वही परंपरा आप यहां स्रमर्संग में आई है, तो खाना अपना लेके आते हैं, खाना अपने लेके आते हैं, अगर 20-20 रुबे का भी खाना है, तो खाना भी तो चंदे की रूप हैं, पर अपना अपना लेके आते हैं, अपना अपना खर्च करते हैं, तो खर्चा अपने रूप से पुराने पैटन पर काम करते हैं और वही काम करते हैं कि जो सन्नी पात बहुल में जाएगा उसे ही खर्च करना चाहिए जो सन्नी पात बहुल में जाएगा वही अपनी डोट डोटी लेके जाए जो व्यक्ति आई नहीं रहा है जो व्यक्ति इवेंट में नहीं आना साइब और तुम उसके मूपे पैसे मरवा के चले आते हो जो आदमी मिसल मुमेंट से जुड़ा नहीं जो आदμि 괉कत करने है सिर्फ तुम इसनलिए पैसे लेते और Dhamka के लेते हो वह तुम्हारी बेचती तुक्ति करताइ है पैसे दें यहरो तुम पहले चीज़ है अगर संग की इज़त नहीं होगी संगी की इज़त नहीं होगी तो स्वाभिमान की लड़ाई को लड़ेगा कैसे इसलिए अपनी रोटी खाता है और आँख मिलाता है क्योंकि कहावत है पुरानी कि मूँ खाए और आँख लजाए यानि कि आपका मूँ कि जुकेगी अगर आप किसी का फिरी के यहां खाओगे तो आपकी आँख नीचे होगी होगी आपने देखा होगा जब किसी बरात्में दावत में आदमी जाता है तो जब रोटी खाता है तो कैसी मीठी मीठी बाते करता है खलाने वाले की जा भले वहां से निकलने के आप सादू नहीं हैं, आप भिकु नहीं हैं, आप अपंग नहीं हैं, आप लाचार नहीं हैं, आपको घर से बाहर नहीं निकाल दिया है, आप कमाने लायक नहीं हैं, तो आपको कभी भी लाइन में लगकर खाना नहीं खाना चाहिए, कभी भी दूसरे का खाना नहीं खाना च जाएगा पर दिया है तो लेगा नहीं भिक्कू ऐसे कोई आया और आके उसने कहा कि यह लोग एक हाथ माना और चार रोटी देती नहीं लेगा पहले तीन वार याचना करेगा तीन वार याचना करेगा और भिक्कू उसके मन की स्थिति देखेगा कि यह सतकार के साथ में आद दोनों हातों से देता है तो सदकार के साथ देता है तो दोनों हातों से खाना देने का नियम भिकु के साथ ही बना है सदकार आदर के साथ में और निविदन करेगा नीचे बैठके निविदन करेगा जैसे थाइलेंड के अंदर होता है थाइलेंड के अंदर भिकु को नीचे बैटके दोनों हाथों से और निवदन प्रासना की जाती है, उनसे याचना की जाती है, कि आप हमारा ये खाने का भोचे समान घंड करने की किरपा करें, किरपा करें, ऐसे करके बोला जाता है, तब वो भिकू जब मन को चेक कर लेता है, और देख लेता है, कि देने वाले का आदर सतकार के साथ में भूचन दे रहा है, तो ही घंड करता है, और अगर उसको जराबी ये लगे, कि ये बोल रहा है और कह रहा है, पर इसकी आवाज डिफ्लेक्ट हो रही है, या इसका मन ऐसा हो रहा है, या इसकी बेड़े बेड़े, तो नहीं लेता है उसका खाना, बोटप का देते करें, बाद में आना, भाही आँसे, दोबार आया, तिवार आया, इस तरह कीडे मकडों जैसा और भेकारी जैसा वहार हमको वहां मिलता है, और भेकारी जैसे वहार को घरन करके हम वहां दो रोटीट की खातें, जो हमारे सरी में कभी लगती नहीं, संगों के अंदर कभी चंदा नहीं लिया जाता आपको जानकर ताजव होगा कि दुनिया जितने भी संग है वो चंदा नहीं लेते पर फिर उनका काम चलता है क्योंकि लोग अपनी सद्धा से, अपने सद्कार से वहाँ वस्तूर दे देते हैं, कोई स्टूर ले आता है, कोई कुर्सी ले आता है, कोई जमीन देता है, कोई कुछ देता है और उसका मालिक संग ही रहता है उसका मालिक व्यक्तिकत नहीं होता इसलिए ये बीमारी पहचानी गई कि हमारी मूवमेंट को खतम करने में इस पैसे का और इस चंदे का एहम रॉल है और इसको हमने ऐसे भी पहचाना कि हमारा सत्रू जो हमारा सत्रू है और जिसके हम सत्रू है वो सत्रू भी हमको चंदा देता है और सत्रू भी हमको ये कहता है कि तुमको इस काम के लिए पैसे दे दूँगा तुमको इस काम और वो घुच जाता है हमारे घर में दस वीस हजार रुपे दे के हमारे संग में घुच जाता है और लोग कहते हैं अरे ये बहुत बड़ी आदमी है ये इनोंने तो हमको एक लाख रुपिया दान दिया अरे भाई उनके पास में खरब रुपिया है वो एक लाख रुपिया भीग दे के तुमारे संग के अंदर घुस गए है अईसे बहुत केस हैं जो बुद्बिहार अंबेट के बहुर में लोगों ने बंबडों के पैसे लगवा रखे हैं और उनको ताजबोसी होती है उनको माला पैराएं जाती है उनकी जैज़कार होती है सिर्फ चंदा लेने की खातिर ताकि उनको पैसा मिला है तो उनकी आँके जुक जाती है और वो गुलाम हो जाते है तो चंदा गुलामी भी बना देता है गुलाम भी बना देता है सौबी माल भी खतम कर देता है मिसन मुवमेंट को बेच भी देता है मिसन मुवमेंट को तोड भी देता है Mission movement को हमेंसा के लिए 33 नियस भी कर देता है ये बीमारी सबसे बड़ी है क्योंकि वैसे भी पस्चिम के देशों ने पैसे का जो corporate system है वो हमारे देश में पूलते से फैला दिया है तो हरा आदमी को लगता है कि पैसा लेना अच्छी बात है अरे दे ही तो रहा है अरे दे नहीं रहा है आपको खतम कर रहा है इसलिए चंदा अगर आप लोगे किसी से भी लोगे स्रमलों से लो या वमलों से लो वो आपको खतम ही करेगा वो आपको छोड़ेगा नहीं आपकी नसले खतम हो जाएंगी पर अगर आप बावा साब की जन दिन में अपनी रोटी खाओगे अपनी रोटी लेकर जाओगे अपने पराठे लेकर जाओगे दो किसी और के लेकर जाओगे तो बावा साब भी परसंद होंगे बावा साब का जो मिसन मुवमेंट है वो चलेगा भी और आप भी सारी बीमारी से बच जाओगे और संग भी आगे बढ़ेगा इसलिए चंदा नहीं इसलिए हम किसी भी अलत में चंदे के लिए कभी भी रिक्मर नहीं करतें क्योंकि ये पहले भी कभी नहीं था और अभी भी कभी ही इसनुरी को इसको कॉलिज क को सकता है हम यूरी फॉटल यह सब हमारे होने चाहिए हमाइब один करनि है कोसे सारी सारी निए होनी चाहिए पर प्र सिंटालाइज ह intertwine है और की इसका मालिक नहीं का संग मालिक है तो कुगोंनी चाहिए को बनी चाहिए पर अगर centralized नहीं है कोई संस्ता इसकी मालिक है उसके बच्चे बाद में मालिक बन जाएंगे फिर ये चला जाएगा हाथ से फिर आप देखते रहे जाओगे या जब आपको काम पड़े तो वो आपसे पूछे कि आप तो इसके मालिक नहीं है हम तो आपको दे नहीं सकते मैं अपने परदान से पूछूँगा मैं अपने जनरल सेक्रेट से पूछूँगा फिर ये व्यक्तिकत हो गई है क्योंकि सेंट्लाइज सिस्टम में जितने भी लोगों ने आतक संग के तहत में अपने अपने संग के तहत में इस तरह की धर्मसलाएं या गुर्दवारे या ये बनवाएं हैं तो उनमें एक नियम बनाते हैं वो लोग सब के लिए फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व यानि जो पहले आएगा उसको दे देंगे उन्हें इस वास से मतलब नहीं है कि जैन आया या बौद आया या कोई सिख आया या कोई आया मनुष से आता है तो मनुष से को दे देते हैं तो ये उनके धर्म करने के काम के सिस्टम है पर हमारा सिस्टम तो सारा गरब ला रहा है पूरा सिस्टम हमारा था इसलिए उस सिस्टम को ठीक करने के लिए आपको चंदा नहीं देना चाहिए और कोई भाना भी नहीं बनाना चाहिए कि वो आए तो दे देना चाहिए मांगे तो दे देना चाहिए नहीं देना तो नहीं देना है क्योंकि कई वार कड़ी दवाई पी नहीं पड़ती है अगर इलाज पूरा करना हो तो बहुत सारी होते हैं तो भी लाब दायक है कोई संग में आता है तो भी लाब दायक है और अगर संग इन लोगों में जाके मिलता है तो भी लाब दायक है लाब ही लाब होगा जब ये फेक और जूटे और मकार जितने भी लोग है जो चंदा खट्टा करते हैं यह कि खतम हो जाएंगे तो सचीर है इिमानदा अच्छे लोग बचेंगे और सचीर है अच्छे इमानदा लोग कभी चंदा नहीं खाते समाज का पर तो फिर हमारा सेंटलाइस सिस्टम बन जाएगा और सेंट्रलाइज सिस्टम बन जाएगा तो हमारा एक ही एक एकाउंट होगा एक ही नंबर होगा एक ही जेगा पूरे दुनिया का पैसा आएगा और वह पैसा करोड़ अरबों में आएगा क्योंकि इतना पैसा हमाई लोग खर्च करते हुआ है इतना पैसा अच आज इकटा कर लें हम तो आदे भारत को खरीज सकते थे और वो पैसा सारा बरवा चला गए हमारा उसलिए हमारी मिशन मुममेंट कोई ज़ाधा रास्ता हे नहीं कोई जादा समय है नहीं इसलिएं चंदा देंगे जब इखटे होके आओगे तब इससे पहले ना चंदा देंगे और ना चंदे का धंदा करने देंगे ना लेगे ना देंगे मेरे इस वक्त अब जीस से अगर किसी को कोई ठेश पहूची हो तो संग मुझे माफ करें झाल झाल